Hello दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है अपने YouTube channel NRJONLINECLASSES में। तो आज है 7 सितंबर। तो 7 सितंबर के जितने भी इम्पोर्टेंट CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन बनेंगे उन सभी को हम लोग आज डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन शुरू करने से पहले आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलो शुरू करते हैं और अपना देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने किसे RAILWAY बोर्ड का सीईओ नियुक्त करने की मंजूरी दे दी है? तो आप लोगों को बताना है इसका जो राइट आंसर। इसके जो ऑप्शन हैं वह आप लोगों की स्क्रीन पर हैं। ऑप्शन है सचिन बंसल, दिनेश बंसल, वी के यादव या इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों को इसका जो राइट ऑप्शन बताना है। इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वी के यादव को RAILWAY बोर्ड का सीईओ नियुक्त कर दिया गया है। मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने RAILWAY बोर्ड के वर्तमान के चेयरमैन वी के यादव को RAILWAY बोर्ड का मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ नियुक्त करने की मंजूरी दे दी है। चेयरमैन और सीईओ अब कैडर कंट्रोलिंग ऑफिसर होगा, जो डीजी की मदद से मानव संसाधनों के लिए जिम्मेदार होगा। RAILWAY के 8 विंग्स को लेकर एक सेंट्रल सर्विस बनाने का काम चल रहा है, जिसे इंडियन RAILWAY मैनेजमेंट सर्विस नाम दिया जाएगा या दिया गया है। इंडियन RAILWAY मेडिकल सर्विस आईआरएमएस का नाम बदलकर इंडियन RAILWAY हेल्थ सर्विस कर दिया जाएगा। क्या? इंडियन RAILWAY हेल्थ सर्विस कर दिया जाएगा। तो प्रेजेंट टाइम के हमारे जो RAILWAY मंत्री हैं वे कौन हैं? तो वे कौन हैं? पीयूष गोयल जी प्रेजेंट टाइम के हमारे RAILWAY मंत्री हैं। अब हम लोग बात करते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की। दूसरा क्वेश्चन है कि बेल्जियम ग्रांड प्री एफ वन 2020 का खिताब किसने जीता है? तो ये खिताब किसने जीता है आप लोगों को बताना है। इसके जो ऑप्शन हैं वह आप लोगों की स्क्रीन पर हैं। ऑप्शन है लुइस हैमिल्टन, मैक्स वर्स्टैपन या वाल्टेरी बोटास या इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों का इसका जो राइट ऑप्शन बताना है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है लुइस हैमिल्टन। तो बेल्जियम जो ग्रांड प्री है 2020 की, ये लुइस हैमिल्टन ने जीती है। Formula one Belgium grand prix 2020 का खिताब ब्रिटेन के मर्सिडीज रेसर लुइस हैमिल्टन ने जीत लिया है। यह प्रतियोगिता बेल्जियम के स्पा फ्रैंकोर चैम्प्स में आयोजित की गई थी। प्रतियोगिता में दूसरे स्थान पर फिनलैंड के जो मर्सिडीज के रेसर हैं वाल्टेरी बोटास और तीसरे स्थान पर नीदरलैंड के रेड बुल के जो रेसर हैं कंपनी के रेड बुल कंपनी के मैक्स वर्स्टैपन रहे हैं।
अब हम लोग बात करते हैं अपने तीसरे क्वेश्चन की। तीसरा क्वेश्चन है कि किस कंपनी ने विश्व को सबसे बड़े सौर ऊर्जा उत्पादक का दर्जा हासिल किया है? तो वह किस कंपनी ने जो विश्व के सबसे ऊर्जा सौर ऊर्जा का दर्जा हासिल किया है, तो वह किसने किया है? इसके जो ऑप्शन है वह आप लोगों की स्क्रीन पर है, तो आप लोगों को इसका जो राइट ऑप्शन बताना है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है अडानी ग्रीन्स। किसने किया है? अडानी ग्रीन्स ने। भारतीय अक्षय ऊर्जा कंपनी अडानी ग्रीन्स को क्षमता के मामले में दुनिया की नंबर वन सौर ऊर्जा कंपनी के रूप में स्थान दिया गया है। अडानी ग्रीन का सौर ऊर्जा पोर्टफोलियो अब बारह दशमलव तीन दो गीगावाट तक पहुंच चुका है। कितना? बारह दशमलव तीन दो गीगावाट तक पहुंच चुका है। कंपनी का लक्ष्य है कि साल 2025 तक 25 गीगावाट तक पहुंचना इसका लक्ष्य है। कितना? 25 गीगावाट तक पहुंचना इसका लक्ष्य है। अब हम लोग बात करते हैं अपने चौथे क्वेश्चन की। चौथा क्वेश्चन है कि भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर एम लक्ष्मी को किस राज्य में नियुक्त किया गया है? तो आप लोगों को बताना है कि किस राज्य में नियुक्त किया गया है। तो इसके जो ऑप्शन है वह आप लोगों की स्क्रीन पर है। ऑप्शन है केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम। तो आप लोगों को इसका जो राइट ऑप्शन बताना है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तमिलनाडु में भारत की पहली एम्बुलेंस महिला जो ड्राइवर हैं एम लक्ष्मी को नियुक्त किया गया है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री पलानी स्वामी द्वारा भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर के रूप में एम लक्ष्मी को नियुक्त किया गया है। एम लक्ष्मी को हाल ही में लॉन्च की गई 108 नंबर की एम्बुलेंस ड्राइवर के रूप में नियुक्त किया गया है। अब क्वेश्चन में बात आई है तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई। मुख्यमंत्री के पलानी स्वामी, जो कि all India Anna Dravida party से हैं। कौन? All India Anna Dravida Munnetra Kazhagam party से ये हैं। आगे बात करते हैं कि तमिलनाडु के जो गवर्नर हैं वह कौन हैं? वे बनवारी लाल पुरोहित जी तमिलनाडु के गवर्नर हैं। उच्च न्यायालय का नाम मद्रास उच्च न्यायालय है। मुख्य न्यायाधीश अमरेश्वर प्रताप शाही यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। तमिलनाडु के तीन पड़ोसी राज्य केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश तमिलनाडु के तीन पड़ोसी राज्य हैं। लोकसभा सीट उनतालीस, राज्यसभा सीट अठारह और विधानसभा सीट दो सौ चौंतीस। कितनी? दो सौ चौंतीस राज्यसभा सीट हैं। अब हम लोग बात करते हैं अपने पांचवें क्वेश्चन की। पांचवा क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने गंदगी भारत छोड़ो अभियान शुरू किया है? तो आप लोगों को बताना है इसका सही ऑप्शन। तो इसका, इसके जो ऑप्शन है वह आप लोगों की स्क्रीन पर हैं। ऑप्शन जो है वह है गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो आप लोगों को इसका जो राइट ऑप्शन बताना है। इसका जो राइट ऑप्शन है वह है मध्य प्रदेश, यानी कि मध्य प्रदेश राज्य में गंदगी भारत छोड़ो अभियान की शुरुआत की गई है।
मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 15 दिनों तक चलने वाले गंदगी भारत छोड़ो नामक एक अभियान की शुरुआत की गई है। अभियान के तहत सात हज़ार एक सौ अठहत्तर बस्तियों में जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इस अभियान में मध्य प्रदेश के 378 नगरीय निकायों के लगभग 35 लाख लोगों ने हिस्सा लिया है। अब क्वेश्चन में बात आई है मध्य प्रदेश की, तो हम लोग मध्य प्रदेश के बारे में बात करेंगे। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल और मुख्यमंत्री वहाँ के हैं शिवराज सिंह चौहान, यहाँ के मुख्यमंत्री हैं जो कि बीजेपी पार्टी से हैं। यहाँ की गवर्नर हैं वह हैं आनंदीबेन पटेल, यहाँ की गवर्नर हैं। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अजय कुमार उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। लोकसभा की सीट उनतीस, राज्यसभा सीट ग्यारह और विधानसभा की सीट दो सौ तीस है। कितनी? दो सौ तीस है। आगे बात करते हैं कि मध्य प्रदेश के पांच पड़ोसी राज्य हैं। कौन कौन से हैं वो? महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात मध्य प्रदेश के पांच पड़ोसी राज्य हैं। और मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बात करते हैं, वह हैं कान्हा राष्ट्रीय उद्यान और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान और मंडेला राष्ट्रीय फोसिल, ये सभी जो हैं मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान हैं। जो कर्क रेखा है वह भारत के मध्य प्रदेश से होकर गुजरती है और जो कर्क रेखा है ये भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कितने से? आठ राज्यों से होकर गुजरती है। वो कौन कौन से हैं? वे हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। अब हम लोग बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत की किस पहली महिला कार्डियोलॉजिस्ट का निधन हो गया है? तो आप लोगों को बताना है। इसके ऑप्शन जो हैं वह आप लोगों की स्क्रीन पर हैं। ऑप्शन जो हैं वह हैं doctor S Padmavati, doctor Kalpana Kumari, doctor Bhagwati Devi, या इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों को इसका जो राइट ऑप्शन बताना है। इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जो भी पहली महिला कार्डियोलॉजिस्ट थी डॉक्टर एस पद्मा कुमारी पद्मावती, इनका हाल ही में निधन हो गया है। प्रसिद्ध हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर एस पद्मावती का 103 वर्ष की आयु में कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया है। वह भारत की पहली महिला कार्डियोलॉजिस्ट थी। उन्हें गॉड मदर ऑफ कार्डियोलॉजी के नाम से भी जाना जाता था। किस नाम से? गॉड मदर ऑफ कार्डियोलॉजी के नाम से भी जाना जाता था। वह national high a national heart institute की संस्थापक थी। किसकी? नेशनल हार्ट इंस्टीट्यूट की संस्थापक थी ये। अब हम लोग बात करते हैं अपने सातवें क्वेश्चन की। सातवां क्वेश्चन है कि हाल ही में शिक्षक दिवस कब मनाया गया है? तो आप लोगों को बताना है कि जो हाल ही में शिक्षक दिवस मनाया गया है ये कब मनाया गया है। तो इसके जो ऑप्शन हैं वह आप लोगों की स्क्रीन पर हैं। ऑप्शन है पाँच सितंबर, छः सितंबर या चार सितंबर। तो आप लोगों का जो इसके राइट ऑप्शन बताना है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जो हाल ही में शिक्षक दिवस मनाया गया है यह पाँच सितंबर को मनाया गया है।
आगे बात करते हैं कि भारत में 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस भारत के पूर्व राष्ट्रपति और पहले उपराष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन जन्म दिवस के उपलब्ध में मनाया जाता है। डॉक्टर एस कृष्णन का जन्म 5 सितंबर 1888 को तमिलनाडु के तिरुमनी गांव में हुआ था। वह विश्व शिक्षक दिवस 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। इसे संयुक्त राज्य बनाता है। कौन? संयुक्त राष्ट्र मनाता है इसे। और कब मनाया जाता है? 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। अब हम लोग बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंजाब और सिंध बैंक के नए एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो आप लोगों को बताना है कि पंजाब और सिंध बैंक के नए एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है। इसके जो ऑप्शन है वह आप लोगों की स्क्रीन पर है। ऑप्शन है भूषण महापात्रा या बी श्रीराम या रजनीश कुमार या इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों का इसको जो राइट ऑप्शन बताना है। इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर डी। कौन? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट है। यानी कि इनमें से जो तीन ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, यानी कि इनमें से कोई ऑप्शन नहीं है जिन्हें एमडी एंड सीईओ बनाया गया है। कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने एस कृष्णन को पंजाब और सिंध बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त करने की मंजूरी दे दी है। वह एस हरिशंकर की जगह लेंगे। इससे पहले एस कृष्णन केनरा बैंक के कार्यकारी निदेशक के पद पर कार्यरत थे। कौन? केनरा बैंक के कार्यकारी पद पर ये कार्यरत थे। अब हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किस खिलाड़ी ने world open online chess tournament जीता है? तो आप लोगों को बताना है। इसके जो ऑप्शन है वह आप लोगों की स्क्रीन पर हैं। ऑप्शन है विश्वनाथ आनंद, गुकेश डी या पी इयान या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है पी इयान, इसका राइट ऑप्शन है। पी इयान ने world open online chess tournament जीता है। भारतीय ग्रैंड मास्टर पी इनियन ने प्रतिष्ठित अड़तालीसवां annual world open online chess tournament अपने नाम कर लिया है। इस आयोजन में 16 देश के कुल 120 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था, जिसमें से 30 से अधिक ग्रैंड मास्टर शामिल हुए थे। पी इयान ने खिताब जीतने के लिए जॉर्जिया के ग्रैंड मास्टर बाडुर जोबावा और सैम सीवियन, संयुक्त संयुक्त राज्य अमेरिका के सर्गेई एरेनबर्ग और यूक्रेन के न्यूजैक इलिया को हराया है।
अब हम लोग बात करते हैं अपने अंतिम क्वेश्चन की। क्वेश्चन है कि ए के दो सौ तीन को भारत में तैयार करने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो किस देश के साथ समझौता किया है भारत ने? तो इसके जो ऑप्शन है वह आप लोगों की स्क्रीन पर है। ऑप्शन है रूस, इजराइल, फ्रांस, अमेरिका। तो आप लोगों का इसको जो राइट ऑप्शन बताना है। इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भारत ने रूस के साथ समझौता किया है। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के तीन दिवसीय मॉस्को दौरे के दौरान भारत के और रूस के बीच अत्याधुनिक ए के दो सौ तीन राइफल भारत में बनने हेतु एक बड़े पैमाने पर समझौते का अंतिम रूप दे दिया है। इस राइफल को भारत में भी बड़े पैमाने पर तैयार किया जा सकेगा। ए के दो सौ तीन राइफल ए के सैंतालीस का नवीनतम और सर्वाधिक उन्नत प्रारूप है। अब क्वेश्चन में बात आई है रूस की। रूस यह यूरोप और एशिया महाद्वीप में स्थित है। राजधानी इसकी है मॉस्को और रूबल इसकी करेंसी है। राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन यहाँ के। और यूराल पर्वत एशिया रूस को यूरोपीय रूस से अलग करता है, जो एक एशिया, एशियाई रूप यूरोपीय रूस को यूराल पर्वत अलग करता है। आगे देखते हैं कि रूस की संसद का नाम ड्यूमा है। सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि रूस की संसद का नाम क्या है, तो वह क्या है? रूस की संसद का नाम ड्यूमा है।